आज हमने बनाया है इडली के ओवन में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता। ये देख सकते हैं आप कि दिखने में कितना ज़्यादा मज़ेदार लग रहा है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और साथ ही ये हेल्दी भी है। आप इन्हें बच्चों के लिए टिफ़िन में भी रख सकते हैं। तो ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और बहुत जल्दी बन जाती है ये सुबह के नाश्ते के लिए या फिर जब भी आपके घर गेस्ट आते हैं आप ये बना सकते हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करना। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में एक टीस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होने पर इसमें एक टीस्पून जीरा डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे और इसके बाद इसमें पानी डालेंगे दो कप। जिस कप से आप सूजी लेंगे उस कप से ही आपको पानी लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसी कप से सूजी साइड में रख ली है। दो कप पानी डाल दिया है और चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे। साथ ही पानी में बॉईल आने देंगे और इसमें बहुत सारा आपको हरा धनिया डालना है, एकदम बारीक कटा हुआ। यहाँ पर जैसे ही पानी में बॉईल आना शुरू हो जाए तब हम इसमें डालेंगे सूजी। तो यहाँ पर मैंने एक कप सूजी ली है, उसी कप से दो कप पानी लिया था। तो सूजी को अच्छे से हम मिक्स करेंगे, गैस के फ्लेम को लो रखेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए बस कुक करेंगे। जब तक कि सूजी का अच्छा सा डो ना बन जाए तब तक हमें इसको कुक करना है। सूजी बहुत जल्दी फूल जाती है, बहुत जल्दी कुक हो जाती है और सिर्फ दो से तीन मिनट में ही इस तरह की आपको कंसिस्टेंसी मिल जाएगी। तो इस तरह से हमें सूजी का ये डो बनाकर तैयार करना है। अब सूजी के इस मिक्सचर को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से। एक ही कटोरी सूजी से हम बहुत सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। तीन से चार लोगों के लिए ये नाश्ता इनफ होगा इस मेज़रमेंट के साथ। तो यहाँ पर देखिए सूजी की जो हमने मिक्सचर बनाया इसकी अच्छे से बॉल बन रही है। इस तरह की कंसिस्टेंसी आने तक हमें सूजी को कुक करना है। तो इसे हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। यहाँ पर मैंने छः केले लिए थे उबले हुए, जिन्हें मैश कर लिया है अच्छे से। एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। इसके बाद इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची ऐड करेंगे और साथ ही इसमें एक चौथाई कप गाजर ऐड करेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया कटा हुआ रखा था तो वो भी मैंने ऐड कर दिया है। थोड़ी सी हींग, हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और सौंफ डालेंगे। साथ ही आधा छोटी चम्मच इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच से थोड़ी सी कम इसमें चाट मसाला डालेंगे। अब ये सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और नमक को भी अच्छे से हम इस मिक्सचर में मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से हमें ये मिक्सचर बनाकर तैयार करना है। ये हमारी स्टफिंग है जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और साथ ही हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसमें कोई ज़्यादा तेल मसाले का यूज़ नहीं किया है। इसे साइड में रख देते हैं।
अब हमारा जो सूजी का मिक्सचर था ये भी काफ़ी ठंडा हो चुका है। इस मिक्सचर को पूरी तरह से ठंडा नहीं होने देना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिक्स कर देंगे और इसके बाद में इस आटे को हमें अच्छे से मसलना है। ये जो मिक्सचर है ये एकदम स्मूथ होना चाहिए, जैसे कि हम रोटी बनाने के लिए आटा मसलते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसको मसलना है और उतना ही हमें सॉफ्ट करना है। तो इस तरह से देखिए मैंने अच्छे से इसको मसल रही हूँ। थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे हम, जैसे ये और भी अच्छे से चिकना हो जाएगा और हाथों से ज़्यादा चिपकेगा नहीं। तो देखिए अच्छे से हमें इस मिक्सचर को मिक्स करना है। ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं अपनी आगे की वीडियो में आपको thanks बोल सकूँ। और हाँ, अगर आपको पसंद आ रही हो ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। आटा अच्छे से स्मूथ हो चुका है, इस तरह से टेक्सचर हमने इसका ले लिया है। और साइड में हमारा जो स्टफिंग थी वो भी हमने ले ली है और हाथों में मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। अब नींबू के बराबर हम मिक्सचर लेंगे, मतलब जितने बड़े नींबू रहता है ना उतनी ही साइज़ की हमें इसकी एक बॉल बनानी है और फिर इसके बाद में इसे इस तरह से कटोरी बनानी है। थोड़ा सा डो को मसल लेना हाथ में तो बहुत ही अच्छे से चिकनी चिकनी बॉल बनकर तैयार होगी। और इस तरह से देखिए मैंने इसको अच्छे से फैला दिया है, जैसे हम कचौड़ी बनाने के लिए फैलाते हैं बिल्कुल वैसे ही। एक चम्मच स्टफिंग लेंगे और इसके सेंटर में रखेंगे और इस तरह से प्रेस करते हुए चारों तरफ से इसे अच्छे से पैक कर देंगे। बहुत ही इजी है ये बनाना, लेकिन अगर आप इसकी जगह कोई दूसरा शेप बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको अच्छे से गोल कर लिया है, बिल्कुल भी इसमें दरारें नहीं हैं, एकदम चिकना हमारा ये बॉल बनकर तैयार हुआ है। तो इसे अब हम एक प्लेट में रख देंगे। आप देख रहे हैं ना कि ये नाश्ता बनाना कितना ज़्यादा आसान है। जिन लोगों को कुकिंग नहीं आती है, बिगनर्स हैं, वो ही नाश्ता ज़रूर से बना सकते हैं, आसानी से बना पाएंगे। वापस से मैंने एक दूसरी और लोई ली थी और उसे भी अच्छे से अपने हाथ पर फैला लिया और वापस से इसको हम सील कर देंगे। तो इस तरह से हमारी सेकेंड बॉल बनकर भी तैयार हो गई है। बहुत ही जल्दी बन जाती है और तीन से चार लोगों के लिए नाश्ता इनफ है। बहुत ही अच्छे से ये नाश्ता आपके घर पर बनकर तैयार होगा, ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा। देखिए मैंने सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर ली हैं। इस डो में और इस स्टफिंग के साथ में करीबन तेरह पीस बनकर तैयार हुए हैं तीन से चार लोगों के लिए। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये बॉल्स बनी हैं, बिल्कुल भी इसमें दरारें नहीं हैं, सारी ही बॉल्स चिकनी हैं। अगर आपको लगे कि आटा आपके हाथ में चिपक रहा है तो थोड़ा सा ऑयल ले लेना और इस तरह से आप भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम एक इडली मेकर लेंगे और इसकी सारी प्लेट्स मैंने ग्रीस कर ली हैं ऑयल से। और अब ये जो पीसेस हैं, एक एक पीस, एक एक बॉल हम एक एक सांचे में रखेंगे इस तरह से। देखिए इनकी जो साइज़ है बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है और बहुत ज़्यादा छोटी भी नहीं है, बहुत ही अच्छी लगती है और ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। साथ ही बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है क्योंकि हम इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने इडली ओवन में पानी को बॉईल होने रख दिया था स्टीम होने के लिए और फिर यहाँ पर इसकी प्लेट्स हम एक एक करके रखेंगे। यहाँ पर ये जो है एक पीस थोड़ा ज़्यादा था, मतलब इडली मेकर में बारह पीस ही बन सकते हैं, लेकिन ये तेरह थे, तो एक मैंने सेंटर में बीच में रख दिया है और ऊपर वाली प्लेट रख दी है और इसे ढककर हम सिर्फ पाँच से छः मिनट के लिए कुक करेंगे। जैसे ही पाँच से छः मिनट हो जाएंगे हम ढक्कन हटाएंगे और आप देखेंगे कि ये नाश्ता अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। और अब इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे, फिर इस तरह इन्हें प्लेट से निकालेंगे। बिल्कुल भी प्लेट में चिपकते नहीं हैं, जैसे आपने रखे थे बिल्कुल वैसे ही निकल कर आ, आ, बाहर आ जाते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट हमारे सूजी के बॉल्स बनकर तैयार हो गए हैं विद स्टफिंग, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब एक तवे पर हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसमें थोड़े से राई के दाने डालेंगे। साथ ही एक चौथाई चम्मच जितना हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा इस पर मैं नमक डाल रही हूँ, सिर्फ थोड़ा सा। थोड़ा सा इसमें जीरा डाल देंगे एक चौथाई चम्मच। और अब ये सारे मसाले अच्छे से भुनने के बाद इसे पूरे तवे पर अच्छे से फैला देंगे। और अब यहाँ पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, इसे भी अच्छे से फैला देंगे। जब ये मसाला अच्छे से कुक हो जाए इसके बाद जो हमने सूजी के बॉल्स बनाए हैं वो एक एक करके इसके ऊपर रखेंगे। ये बॉल्स हमें क्रिस्पी होने तक अच्छे से कुक करना है, तो चार से पाँच मिनट का समय लगेगा। आप इन्हें सैलो फ्राई या डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अगर किसी को इस तरह से खाना पसंद ना आए तो आप सैलो फ्राई कर लीजिएगा, नहीं तो आप डीप फ्राई कर सकते हैं। ये कढ़ाई में बिल्कुल चिपकते नहीं हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा ये नाश्ता बनता है और बहुत ज़्यादा आसान। तो यहाँ पर देखिए इनको पलटते हुए मैं अच्छे से कुक कर रही हूँ। नीचे वाली परत जब अच्छे से सिक जाए तो आप इन्हें पलट दीजिएगा और अच्छे से इन्हें पाँच से छः मिनट के लिए कुक कीजिएगा। तो ये ऊपर से क्रिस्पी हो जाते हैं, अंदर से सॉफ्ट रहते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी है, मज़ेदार नाश्ता है। ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा और अपने मेहमानों को ज़रूर खिलाइएगा। साथ ही अगर बच्चों को टिफ़िन में रखना है तो आप रख सकते हैं। जो भी बॉल्स कुक होती जा रही हैं उन्हें मैं प्लेट में निकाल लूँगी और सारी बॉल्स को अच्छे से क्रिस्पी होने तक इन्हें हम इसी तरह से रोस्ट करेंगे। तो देखिए ये सारी बॉल्स अच्छे से बन चुकी हैं हमारी और बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो गई हैं दोनों साइड से। बहुत ही अच्छा कलर आया है। इस तरह से गोल्डन कलर आने तक आप इन्हें कुक कीजिएगा। और हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। इसे मैंने हरी चटनी और टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे सेजवान के साथ भी खा सकते हैं। तो ज़रूर से आप इसे ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना।